Hello my dear student, I welcome you all at Allen Digital platform. Today we are going to study important and interesting topic of straight line and that is homogenization. Homogenization की बात करने वाले हैं आज। तो homogenization बेटा नाम से ही क्लियर हो रहा होगा कि किसी ना किसी को होमोजेनाइज करने वाले हैं। किसको करने वाले हैं ये मैं बता देता हूं, सेकंड डिग्री कर्व को होमोजेनाइज करने वाले हैं। कैसे और क्यों करने वाले हैं उसको जानते हैं, ठीक है। देखो हमारे पास क्या रहेगा, अभी अभी मैंने बताया, यहाँ पे रहेगा एक सेकंड डिग्री कर्व। ये है सेकंड डिग्री कर्व जिसकी इक्वेशन क्या होगी बेटा, जनरल सेकंड डिग्री इक्वेशन होगी। ये रही जनरल सेकंड डिग्री इक्वेशन। अब ये जो जनरल सेकंड डिग्री इक्वेशन है यही आपकी अलग-अलग कंडीशन पर सर्कल, पैराबोला, हाइपरबोला, इलिप्स, इन सबको रिप्रेजेंट करने वाली है। सर कब करने वाली है ये सब हम पढ़ेंगे कोनिक सेक्शन में, है ना, आने वाले चैप्टर कोनिक सेक्शन में ये पढ़ेंगे। अभी हमें क्या पता है कि ये जो जनरल सेकंड डिग्री इक्वेशन है ये पेयर ऑफ लाइंस को कब रिप्रेजेंट करती है, ये मैंने आपको बताया था और इसको ध्यान रखने की ट्रिक भी बताई थी। क्या थी बेटा trick? All happy girl having best friend go for cinema, है ना। तो क्या थी? All happy girls having best friend go for cinema. ये डिटर्मिनेंट की वैल्यू जीरो हो जाती है जब, तो ये आपकी जो जनरल सेकंड डिग्री इक्वेशन है ये पेयर ऑफ लाइन को रिप्रेजेंट करती है। इसको भूलेंगे? इसको नहीं भूलेंगे बेटा। सर इसको तो नहीं भूलूंगा, है ना, चाहे मैं अपना नाम भूल जाऊं इसको तो नहीं भूलूंगा, ट्रिक से याद हो गया, ठीक है। अब ये एक सेकंड डिग्री इक्वेशन है, सेकंड डिग्री कर्व है जिसकी क्या है, जनरल सेकंड डिग्री इक्वेशन है, ठीक है। साथ में है बेटा एक लाइन, हमारे पास ये रही एक लाइन जिसकी इक्वेशन है L X plus M Y plus N equal to zero. ये जनरल इक्वेशन मान ली मैंने लाइन की। सर मैं तो A X plus B Y plus C मानता हूं। बेटा भावनाओं को समझना, ए बी को और सी को हम यूज कर चुके हैं इसलिए एल एम एन यूज किया है, ठीक है। अब वो हमसे पूछेगा क्या, वो हमसे पूछेगा equation of pair of lines joining origin and point of intersection. ये जो लाइन आया ना, ये जो लाइन पेयर आया, इसकी इक्वेशन पूछेगा। तो अब इसमें बोलेगा सर यही तो पूछ रहा है, ये तो मैं बता दूंगा। कैसे बताओगे सर? ये ओरिजिन है, ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकाल लूंगा, दोनों लाइन लिख लूंगा और एल वन और इंटू एल टू करके इनकी इक्वेशन बता दूंगा, ये जो पेयर ऑफ लाइन है इनकी बता दूंगा। बिल्कुल सही बात है बेटा, लेकिन इन दोनों को सोल्व करके इनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना इतना आसान नहीं रहेगा। दूसरी बात, मैं इसमें घुसा देता हूं दो तीन वेरिएबल, इसमें डाल देता हूं एक दो वेरिएबल और फिर उनको सोल्व करना। सुबह सोल्व करने बैठोगे शाम हो जाएगी, है ना, और एग्जाम में इतना टाइम अपने पास नहीं रहेगा, तो यानी कि कुछ ना कुछ अप्रोच तो चाहिए ही सर। तो वही अप्रोच है homogenisation. क्या है वो? Homogenisation. यानी homogenisation की हेल्प से हम इनकी ये जो लाइन पेयर है इसकी इक्वेशन फाइंड करने वाले हैं। कैसे फाइंड करने वाले हैं? हम इस सेकंड डिग्री कर्व को होमोजेनाइज करेंगे with the help of rekha. Rekha means straight line, यानी इस स्ट्रेट लाइन की हेल्प से। तो इसको करने वाले हैं बेटा होमोजेनाइज। तो होमोजेनाइज करने का मतलब क्या होता है? सबकी डिग्री सेम।
कर दो, यानी ये सेकंड डिग्री कर्व है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको होमोजीनियस सेकंड डिग्री इक्वेशन बनाएँगे, यानी सबकी डिग्री टू करने वाले हैं। तो सबकी डिग्री टू करने वाले, देखना इसकी डिग्री टू ऑलरेडी है, इसकी भी टू है, इसकी भी टू है, इसकी डिग्री वन है, इसकी डिग्री वन है और इसकी डिग्री बेटा जीरो है। तो ये जो वन वाला है ना, इसकी डिग्री वन है, इसकी डिग्री वन है और इसकी डिग्री कितनी है बेटा, जीरो है। तो जिसकी डिग्री वन है ना, इसको मैंने इंटू वन लिख दिया, इसकी भी डिग्री वन थी इंटू वन लिख दिया, इसकी डिग्री जीरो थी, यहाँ पे वन का स्क्वायर लिख लिया। सर ये क्यों लिख रहे हैं, अभी थोड़ी देर में पता लगेगा, लेकिन आपको ये समझ में आया वन वन और वन स्क्वायर लिख लिया, ठीक है। अब हम लेंगे इससे, है ना, रेखा की मदद लेंगे, रेखा मीन स्ट्रेट लाइन, तो स्ट्रेट लाइन की हेल्प लेंगे, तो स्ट्रेट लाइन को बुला लिया, ठीक है। अब स्ट्रेट लाइन की हेल्प से मैं वन निकालूँगा बेटा, कैसे निकालूँगा, यहाँ पे जो भी कांस्टेंट टर्म है, जो भी यहाँ पे कांस्टेंट टर्म है उनको कहाँ ले जाऊँगा, आरएचएस में। तो आरएचएस में ले जाऊँगा, इसको एन को, एन है यहाँ पे कांस्टेंट टर्म, इसको आरएचएस में ले गया, ले गया तो ये माइनस एन हो जाएगा, ठीक बात है। अब आरएचएस में ले जाने के बाद मैं क्या करूँगा, इसको करूँगा बेटा क्रॉस मल्टीप्लाई, इस माइनस एन को, इस माइनस एन को करूँगा क्रॉस मल्टीप्लाई। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करके मैंने क्या निकाल लिया, वन। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि सर ये वन क्यों लिखा था। अब मैं क्या करने वाला हूँ बेटा, आपको आ रहा होगा नेक्स्ट स्टेप समझ में, क्या करने वाला हूँ, इस वन की जगह ये रखने वाला हूँ, है ना। ये जो वन लिखा हुआ है यहाँ पे, उस इक्वेशन को मैंने नीचे लिखा है, इस वन की जगह ये रखने वाला हूँ। तो देखना नेक्स्ट स्टेप में इस वन की जगह पे ये आएगा बेटा, इस वन की जगह पे ये आएगा, यानी कि यहाँ से उठ के ये यहाँ आ गया। देखना क्या हुआ, एक बार दोबारा दिखा रहा हूँ, ये है ना, ये वन था यहाँ पे, वन था बेटा, इसकी जगह पे ये आ गया। दोबारा देखें, आ गया एक बार और, है ना। अब ये क्या है, वन की जगह पे उठ के ये आ गया, समझ में आया। तो अब ये जो इक्वेशन आई ना बेटा, यही इक्वेशन है आपकी इस लाइन पेयर की, यानी line pair joining origin and point of intersection की ये इक्वेशन है। समझ में आया क्यों है उसकी तो बात करेंगे, लेकिन इक्वेशन ये है, लॉजिक की बात करने वाला हूँ, ये आपको समझ में आया, ठीक है। अब यही क्यों है इसकी बात करते हैं, तो उसके लिए देखना आप, ये मैं कह रहा हूँ ये होमोजीनियस इक्वेशन है ऑफ डिग्री टू। देखो इसकी डिग्री टू, इसकी डिग्री टू, इसकी भी डिग्री टू, यहाँ पे एक्स स्क्वायर एक्स वाई इनकी भी degree two, Y X Y square इनकी भी डिग्री टू, यहाँ पे एक्स स्क्वायर आएगा, वाई स्क्वायर की टर्म आएगी और एक्स वाई की टर्म आएगी, यानी कि सबकी डिग्री क्या है बेटा, टू डिग्री है। यानी ये क्या है, homogeneous equation of degree two. तो होमोजीनियस इक्वेशन ऑफ डिग्री टू, और ये मैंने आपको बताया था homogeneous equation of degree two always represents pair of line passing through origin. यानी इस इक्वेशन को मैंने ये तो प्रूव कर दिया कि ये पेयर ऑफ लाइन है पासिंग थ्रू ओरिजिन, तो प्रूव हो गया क्या? नहीं हुआ बेटा, क्योंकि pair of line passing through origin बहुत सारी लाइंस हो सकती हैं, यही दो क्यों होंगी? इसके लिए देखो इसको कैसे प्रूव करेंगे? अगर मैं बोलूं ये पॉइंट ये तो ओ होगा, है ना, ये ए है, ये बी है। अगर मैं इस इक्वेशन में ए और बी को रखूं और वो सेटिस्फाई कर जाए तो फिर ये प्रूफ हो जाएगा कि ये इक्वेशन है ना जो पेयर ऑफ लाइन की, ये ओ ए और ओ बी की, ये जो लाइन पेयर है इसी की इक्वेशन है, ठीक है। तो ये प्रूव करने के लिए क्या बेटा, ए के मैंने कोऑर्डिनेट मान लिए alpha comma beta, alpha comma beta मान लिए। तो बेटा ए है जो ये पॉइंट, ये आपका इस कर्व के ऊपर भी है और लाइन के ऊपर भी है, ठीक है। तो अब लाइन के ऊपर है तो इसको सेटिस्फाई भी करेगा, यानी कि क्या आएगा, L alpha plus M beta upon minus N की वैल्यू वन होगी। सेम टू सेम इस कर्व को भी सेटिस्फाई करेगा, ठीक बात है सर। यानी कि सर आप करने क्या वाले बेटा, मैं ए के कोऑर्डिनेट को इस इक्वेशन में रखूंगा, है ना, और फिर अगर वो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर गया तो हमारा प्रूफ हो जाएगा। तो यहां पे क्या आएगा, L alpha plus M beta minus N, तो उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, वन। वन देखो बेटा यहां से रख रहा हूं, वन हो जाएगी, बिल्कुल सही बात है सर। फिर बचेगा क्या हमारे पास, देखना अगर ये वैल्यू वन होगी तो हमारे पास बचेगा बेटा A alpha square two H alpha beta, है ना, plus B beta square, B beta square, भावनाओं को समझना बेटा, है ना, यहां पे वन को इधर लिख देते हैं, B beta square plus two G alpha, और साथ में क्या है फिर आगे टू एफ बीटा, और फिर क्या है बेटा plus C equal to zero. Sir ये क्या हुआ, ये तो वन बन गया ना, इसलिए अब क्या ये जीरो होगा बेटा, ये अल्फा बीटा आपका इस इक्वेशन पे, इस कर्व पे भी तो लाई कर रहा है, तो ये तो जीरो होगा। तो प्रूव हो गया कि नहीं हो गया, हो गया प्रूव। तो ये इक्वेशन होती है इसकी। तो आगे बढ़े तो अब ये क्या है, आप छाप सकते हो ना, जो अभी समझाया वो लैंग्वेज की फॉर्म में लिखा बेटा, है ना, छापने के हिसाब से। अभी तो हमने दिमाग में छाप लिया, तो आप नोटबुक पे छापना चाहते हो तो वीडियो को पॉज करें और ये छाप लें। इसमें क्या लिखा हुआ है, ये वही लिखा हुआ है जो भी मैंने आपको बताया कि ये जो इन लाइन पेयर की इक्वेशन होगी वो इस सेकेंड डिग्री कर्व को with the help of this straight line homogenize करने के बाद ये आएगी, ठीक है, आया समझ में। अब बढ़ते बेटा एग्जाम्पल्स की तरफ। एग्जाम्पल्स की बात करते हैं ना, एग्जाम्पल्स की बात करते हैं और क्लियर होगा कॉन्सेप्ट, ठीक है। एग्जाम्पल्स की बात करें तो किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसमें, जैसे कि हमारे पास है ये क्वेश्चन, क्या पूछ रहा है देखना, find the joint equation of the pair of straight line joining the origin to the point of intersection of the line. Sir ये तो अभी तो बताया है, यानी कि सर ऐसा कुछ हो रहा है कि एक कर्व होगा हमारे पास, सेकंड डिग्री कर्व है ये, और वो बोल रहा है कि सर इसके एक लाइन है, है ना, और उस लाइन के और सेकंड डिग्री कर्व के पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को ज्वाइन करने वाले लाइन पेयर की इक्वेशन बता दो।
तो ये अभी तो किया, कैसे निकालेंगे बेटा? होमोजेनाइज करके। तो होमोजेनाइज कैसे करेंगे बेटा? तो होमोजेनाइज तो ऐसे करेंगे सर, ये जो लाइन है ना, पहले तो इसकी सभी टर्म्स को आरएचएस में ले जाओ, तो माइनस फाइव को आरएचएस में ले गए सर, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो और वन की वैल्यू निकाल लो। बिल्कुल सही बात, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया और वन की वैल्यू आ गई, आ गई वन की वैल्यू, बिल्कुल सही। अब क्या करें बेटा, उस कर्व की तरफ ध्यान दें, टू एक्स स्क्वायर, इसकी तो डिग्री ऑलरेडी टू है, थ्री वाई स्क्वायर इसकी भी डिग्री ऑलरेडी टू है, माइनस टेन इसकी डिग्री जीरो है, तो यहाँ पे क्या लिख दूंगा मैं, वन का स्क्वायर लिख दूंगा। इनकी तो डिग्री ऑलरेडी टू थी, इसकी नहीं थी, तो वन का स्क्वायर। अब वन की जगह क्या रखने वाला हूं, आपको समझ में आ रहा होगा सर, वन की जगह तो आप वहीं से उठा के वैल्यू रखने वाले हो, तो माइनस टेन और यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा, three x plus four y by में फाइव का whole square is equal to zero. तो ये हमारे पास उसने ज्वाइंट इक्वेशन पूछी थी पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन की, तो यही तो वो इक्वेशन आ गई। अब इसको आप सिंप्लीफाई तो करके लिख सकते हैं, ठीक है। ये हमारे पास क्या आ गया बेटा, joint pair of equation joining origin and point of intersection. अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ये तो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन हो गया है ना, डायरेक्ट ही हमसे इक्वेशन पूछ ले। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखना, अब की बार इक्वेशन नहीं पूछी है, अब की बार क्या पूछा है देखना, find the value of m if the line joining origin and the point common to this curve. Point common to this curve का मतलब क्या हुआ? अरे पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ही तो हुआ, तो फिर से वही बात आ रही है, है ना, ठीक है। उसने बोला है कि ये जो line joining the origin to the point common to this circle है वो एट राइट एंगल है, यानी कि क्या बोल रहा है बेटा, देखो ये हमारे पास एक कर्व है सेकंड डिग्री। सर आपको कैसे पता ये सर्कल, आपको आगे पता लग जाएगा बेटा, आप तो सिर्फ इसको एक जनरल सेकंड डिग्री कर्व आप ऐसे भी बना सकते हैं इसको, जैसे मैंने पहले बनाया था। तो ये ऐसे है, ठीक है, बना लिया, और ये क्या लाइन है, और पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन और ओरिजिन को ज्वाइन करने वाली जो लाइन है ना वो क्या है, एट राइट एंगल है, उनके बीच में एंगल कितना है, 90 डिग्री है। तो एंगल 90 डिग्री होता था, आपको याद आ रहा है एंगल 90 डिग्री के लिए हम क्या कंडीशन लगाते थे, a plus b equal to zero बेटा, a plus b equal to zero या फिर coefficient of x square plus y square equal to zero. यानी कि मैं क्या करूंगा, होमोजेनाइज करके इस लाइन पेयर की इक्वेशन निकाल लूंगा और coefficient of x square plus y square equal to zero कर दूंगा। तो देखिए होमोजेनाइज कर लिए, तो सबसे पहले होमोजेनाइज के लिए मेरे को वन की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। अरे वन तो ऑलरेडी दे रखा है, अब की बार कुछ करना ही नहीं, कांस्टेंट को उधर ले जाओ और फिर वन की वैल्यू निकालते थे, वो उसने ऑलरेडी दे रखा है, कुछ करना ही नहीं। तो यहां पे देखें अब, यहां पे ये हमारे पास जो इक्वेशन है x square plus y square plus x, ये बेटा एक डिग्री है इसको, तो इसको क्या चाहिए, एक वन चाहिए, तो एक वन की जगह क्या लिख दूं मैं, एक्स प्लस वाई लिख दूं डायरेक्ट, समझ में आ रहा है, वन लिखूंगा मैं, इंटू वन लिखूंगा और वन की जगह फिर यही तो लिखूंगा एक्स प्लस वाई। उसके बाद क्या बेटा माइनस टू वाई, और टू वाई को भी एक डिग्री की जरूरत है तो वन की जरूरत है तो एक्स प्लस वाई, और माइनस एम को कितनी जरूरत है बेटा, माइनस एम को, है ना, ये थोड़ा नीचे लिख रहा हूं, है ना, जगह नहीं है यहाँ पे, भावनाओं को समझना। तो यहाँ पे क्या रहेगा, x प्लस वाई का whole square equal to zero. ये पूरी एक इक्वेशन है। सर ये नीचे लिखा बेटा, जगह नहीं थी तो इसलिए नीचे लिखा, ठीक है। तो अब देखें यहाँ पे हमें क्या करना है, अब हमें करना है इनका बीच का एंगल 90 डिग्री है, तो हम करेंगे coefficient of x square plus coefficient of y square equal. Sir ये तो नहीं बताया आपने, ये मैं आपको बता चुका हूं कब, pair of line joining origin जब पढ़ाया था, अगर एंगल 90 डिग्री हो जाए तो a प्लस बी जीरो होता है, यानी coefficient of x square plus y square equal to zero होता है। तो coefficient of x square plus coefficient of y square equal to zero करोगे तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यहां से क्या है बेटा वन, यहां से क्या आ रहा है, यहां से भी वन आ रहा है, देखो एक्स स्क्वायर की टर्म बनेगी, यहां से क्या आ रहा है माइनस, यहां से तो कुछ नहीं आएगा एक्स स्क्वायर, वहां से आएगा माइनस एम एक्स स्क्वायर, यानी माइनस एम आ रहा है, ठीक है, ये तो आ गया कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर। अब देखें कोफिशिएंट ऑफ वाई स्क्वायर, तो कोफिशिएंट ऑफ वाई स्क्वायर के लिए देखें यहां से वन आ रहा है, यहां से माइनस टू आ रहा है, तो वन और माइनस टू, और यहां से क्या आ रहा है वाई स्क्वायर के साथ माइनस एम आएगा, तो यहां पे आएगा बेटा minus m is equal to zero. तो यहां पे टू, थ्री माइनस टू कितना हो जाएगा वन, और one minus two m equal to zero, तो यहां से एम की वैल्यू क्या आ जाएगी बेटा वन बाई टू। तो आज हमने जाना किसके बारे में, homogenisation के बारे में। तो homogenisation में यही रहा बेटा। तो मैं तो लास्ट में सिर्फ इतना ही बोलना चाहूंगा, मनुष्य के साहस से कोई बड़ा नहीं, हारा वही जो लड़ा नहीं। तो ऐसे ही आप डेली हालातों से लड़ते रहें और अपने jee की प्रिपरेशन को डे बाय डे बेहतर बनाते जाएं। Thank you, all the very best, God bless you.